कैसे बनाएंगे एलोन मस्क मंगल ग्रह पर मानव बस्तिया पर इनसानी बस्ती बन चुकी होगी जहां इनसान रह रहे होंगी लेकिन क्या सच में मंगल ग्रैप पर बस्ती बसाना इतना ज़्यादा सिंपल है क्योंकि NASA तो कई बार अपने स्टेट्मेंट में यक है चुका है कि 2030 की बाद ही मंगल ग्रेप पर इंसानी बस्ती का निर्मान संबह हो पाएगा और उससे पहले ऐसा कुछ कर पाना काफी ज़्यादा मुश्किल है या फिर सीधा सीधा कहूं तो नामुंगिन है पर जिस स्पीड से ऐलन मस्क अपनी कंपनी स्पेस एक्स में स्पेस टेकनोलोजी पर काम कर र आपको बताएंगे कि एक बंजर मंगल ग्रह को कैसे वज्यानिक बदलेंगे एक हरे भरे ग्रह में आखिर कैसे नासा और एलन मस्क एक रेडियेसन से भरे और जहरी लेवातावन वाले ग्रह को इंसानों के रहने लाइक कैसे बनाएंगे तो आप आज इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहा है ना बात कुछ जानने को मिलेगा आपको तो चलिए चलते हैं मंगल ग्रह की भायनक दुनिया में मैं हूँ आपका दोस्त सुरेश सांचोरी और आप देख रहे हैं इस पेस का चैनल रहस्य टेलिविजन आपके मन में ये तो सवाल तो कभी न कभी आय ही होगा कि आखिर दुनिया भर की सभी स्पेस एजनसियां और एलन मस्क मंगल ग्रह पर ही भविश्य की मानव बस्तियां क्यों बसाना चाहते हैं जबकि सॉलर सिस्टम में तो प्रत्वी के अलावा और साथ ग्रह मौजूद है तो अगर आप भी यही सवाल सोच रहे हैं त कि आखिर मानव बस्ति बसाने की रेष्ट में वे मंगल ग्रह से इतना पीछे क्यों रह गए हैं तो इस लिस्ट की शुरुआत होती है सॉलर सिस्टम के सबसे पहले ग्रह मर्कुरी प्लानेट से जो सूरज के सबसे करीब ग्रह है और आप इसी लाइन से समझ गए होंगे कि आखिर ये मानव बस्ति बनाने के लिए अच्छा क्यों नहीं है क्योंकि भाई ये सूरज के बिलकुल करीब रहकर उसके चक्कर लगा रहा है जिसके कारण इसकी सथय का तापमान 400 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है और 400 डिग्री सेल्सियस का मतलब समझ पा रहे ह मतलब हमारी तो हड्यां ही गल जाएगी इसी की तरह इसका दूसरा भाई वीनस यानि शुक्र ग्रह है जो सॉलर सिस्टम का दूसरा ग्रह है अब उसके हालात मरकुरी से भी बुरे हैं क्योंकि इसके वातावर्ण में कारण डिग्री औक्साइड की काफी ज्यादा मात्रा क चलते यहां काफी खतरनाग ग्रीन हाउस एफेक्ट पैदा होता है जिसके चलते ही पूरा ग्रह एक जलती हुई भटी का बना हुआ है जिसकी सथाय का तापमान तो 470 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है जिसके कारण यहां अभी तक का भीजा गया कोई भी रोवर मि पैटल्स के पार्ट्स पिगल जाते हैं अब आप ही बताईए कि आप ऐसे ग्रह पर बस्ती बना कर रहना चाहोगे इसलिए यह भी लिस्ट से बाहर हो जाता है और अब बारी आती है सॉलर सिस्टम के सबसे बड़े और पांचवे ग्रह जूपीटर की जिससे गैस जाइंट सेंटर में बस एक लावा और लिक्वीड आयरन से बना कोर मोजूद है जहांका तापमान भी 5000 डिग्री से उपर है यह अगर आप इस ग्रह पर जाते हैं तो आप लगातार नीचे ही जाएंगे और आपका आखरी पड़ाव इसका कोर ही होगा जहांपर आपको इसके 5000 डिग खतरनाक दवा और तापमान के चलते आपकी मौत पहले ही हो चुकी होगी और बिलकुल इसी तरह के हालात आपको सॉलर सिस्टम के छटे ग्रह सेटरन पर देखने को मिलेंगे क्योंकि यह भी एक गेस जाइंट है इसलिए बात करते हैं सॉलर सिस्टम में आखर में और नेप्चून की तो दोस्तों इनको मानोबस्ती बनाने के लिए इसलिए कंसीडर नहीं किया जा सकता क्योंकि इनका 90% हिस्सा अमोनिया मेथेन और पानी से बना है और यहां भी जूपीटर और सैटरन की तरह सर्फिस नाम की कोई चीज ही नहीं है यां कोई जमीन नहीं ह इसलिए यहां पर किशी तरह की मानोबस्ती बसा पाना इंपॉसिबल है तो अब पूरे सोलर सिस्टम में केवल एक ही ग्रह बचा जो वैसे तो इनसानों के रहने लाइक नहीं है लेकिन वैन सभी ग्रहों से कई लाख गुना बेटर है और सबसे बड़ी बात वैग्यानिको को यकीन है कि भविश्य में मंगल ग्रह को पृत्वी की तरह इंसानों के रहने लाइक बनाया जा सकता है और सिरफ इसी कारण पूरी दुनिया और एलन मस्क मंगल ग्रह पर मानव वस्ति बसाने की कोशिश में लगे है पर यह इतना भी आसान होने वाला नहीं है खासकर तो ऐसे में मंगल ग्रह पर बस्तियां कैसे बनाएंगे तो चलिए जानते हैं आखर कैसे वेग्यानिक मंगल ग्रह को इंसानों के रहने लाइक बनाएंगे मंगल ग्रह पर रिसर्च की सुरुवात 1997 से शुरू हुई क्योंकि यही वे साल था जब पहली बार मंगल की सथय पर कोई इंसानी रोवर उत्रा था इस रोवर का नाम था मार्स पाथफाइंडर जिससे दिसंबर 4 1996 को लौंच किया गया और करीब एक साल के लंबे सफर के ब रिसर्च में असली रिवोलुशन 31 जुलाई 2008 में देखने को मिला क्योंकि यही वे पहला साल था जब फॉनिक्स मार्श लेंडर की रिसर्च में इंसानों को मंगल ग्रह के पोल्स के नीचे बर्फ के रूप में जम्य पानी के बारे में पता चला और इसी रिसर्च में यही सामने आया कि मंगल ग्रह के पास अपना खुद का एक पतला वातावर्ण भी मोजूद है और यही वो टर्नी पॉइंट था जहां से मंगल ग्रह पर की जैने वाली नॉर्मल रिसर्च वहाँ पर भविश्य की मानो बस्ती बनाने की मिसन में बदल गई क्योंकि अब वग्यानिकों को केवल मंगल ग्रह के बारे में जानकारी ही इखटा नहीं करना था बलकि भविश्य में इस ग्रह की कमियों को दूर करते वे इस पर इंसानी बस्ती को भी बसाना था जिसके बाद नासा ने और मंगल ग्रह पर कही मिसन किये कही सेटिलाइट और रोवर्स भेजे जिसके मदद से हमें मंगल ग्रह के बारे में काफी कुछ जानने को मिला जिसके हमें इसके कोर कमजोर मेगनेटिक फील्ड और रेडियसन से भरे वातावन के बारे में भी जानन तो एलन मस्क पर इस तरह के कई कॉपिरेट इस्ट्राइक पड़ चुकी होती। इसलिए इनसानों को पूरी तरह से मिटा सकती है। पर आखिर नासा और एलन मस्क एक बेजान बंजर रेडियसन से भरे और जहरी लेवाता उनाले ग्रह को इनसानों के रहने लाइक कहसे बनाएंगे। तो इसके लिए पहले हमें समझना होगा कि इनसानों को रहने और जीने के लिए क्या क्या चाहिए। तो अगर सिंपल शब्दों में कहा जाए तो इनसानों की तीन में जरूरते हैं जिनके बेना इनसान जी नहीं सकता है। एक ऑक्सिजन से भरा एक्टमोश्वियर, दूसरा लिक्विड पानी और तीसरा ग्रह के चारो और एक स्ट्रॉंग मेगनेटिक फिल्ड जो इनसानी शरीर को कौस्मिक रेडियेशन से बचा सके। वेसे इसके अलावा ग्रेविटी भी एक एहम फैक्टर है लेकिन एक्सरसाइज और दूसरे तरीकों से उसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। तो क्या मंगल ग्रह पर इनमें से कुछ भी मौजूद है पर दोस्तों दुख के साथ कहना पढ़ रहा है कि मंगल ग्रह पर इनमें से कुछ भी मौजूद नहीं है ना तो मंगल ग्रह पर ओक्सिजन मौजूद है और ना ही लिक्विट पानी क्यूंकि यहाँ पर पानी बर् इतना कमजोर हो चुका है कि आसानी से कॉस्मिक रेडियेशन और सूर्य से आने वाले हाई चार्ज पार्टिकल इसकी सर्फेस तक पहुंचते हैं जिसके कारण इसकी सथय पर इतना ज़्यादा रेडियेशन है कि बिना स्पेस सूट के यहां इंसान दो मिनट भी जिन्दा नह कर रही है जिनकी मदद से इन सभी परिशानियों को टेक्नलोजी की मदद से कम या खत्म किया जा सकता है और कुछ सो सालों में ही मंगल ग्रह को एक बंजर बेजान चट्टानी ग्रह से पृत्वी की तरह एक हरे भ्रे ग्रह में बदला जा सकता है और सच बताऊं तो सौलस स सिस्टम में ही ऐसे एस्टरोईट की भरमार है जिनका आकार कही किलोमेटर में है और जो पूरी तरह से पानी और नाइट्रोजन से गेज से बने हैं यानि अगर हम किसी तरह इनकी डारेक्शन में बदलाव करके इन्हें मंगल ग्रह की ओर करते हैं तो इनकी टककर के चलते समय के साथ ये सभी नाइट्रोजन और पानी टककर से पैदा हुई गरमी के कारण इसके वातावन में मिल जाएंगे और धीरे धीरे मंगल ग्रह पर तापमान नॉर्मल होने लगेगा जिसके कुछ सो सालों बाद यहां एक घना वातावन और रैन साइकल की शुरुआत हो जाए कि पृथवी पर इतनी सारी ऑक्सिजन आखिर कहां से आई तो कुछ बिलियन साल पहले तक पृथवी के वातावन में ऑक्सिजन नहीं थी बलकि इससे जादा कारण डाय ओक्साइड मौझूद पृथवी के वातावन में थी लेकिन इस दोरान पृथवी पर साइनो चोटे जीवों का जन्म हुआ जो बिल्कुल पेडों की ही तरह फोटो सिंथेसिस के प्रोसेस को किया करते थे यानि ये वातावन की कारबंडे ओक्साइड को लेकर उससे ऑक्सीजन में बदल दिया करते थे इसी तरह बिलियन सालों तक चले इस प्रोसेस ने प्रत्वी पर आ पानी के समुंदर बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो उनमें इन माइक्रोब्स की कुछ मात्रा डालने पर ये काफी तेजी से अपने आप में बढ़ते जाएंगे और मंगल ग्रह के वातावन से कारबंडे ओक्साइड को निकाल कर ऑक्सीजन में बदलते जाएंगे यानि अगर इसी तरह किया जाए तो कुछ सो साल या हजार साल बाद मंगल ग्रह के वातावन में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाएगी यानि पानी और ऑक्सीजन की जरूरत का इंतजाम तो हो गया लेकिन अब रेडियसन से बचाने वाले मैग्नेटिक फिल्ड का क्या तो इसके प्लान बनाया है जिसमें वो कही बड़े सॉलर सेटलाइट को मंगल गे लो आर्बिट में उसके दोनों पोल्स पर रखेंगे जिन से काफी ज़्यादा स्ट्रॉंग इलेक्ट्रिक फिल्ड पैदा किया जाएगा जिसके परिणाम सवरों पूरे ग्रह के चारों और एक मैग प्रत्वी की तरह बनाना है तो ऐसा करना ही होगा लेकिन अगर हम इन सभी तीन चीजों को सक्सेस्फूली करने में कामयाब हो जाते हैं तो यकीन मानिये मंगल और प्रत्वी में कुछ हजार साल बाद फर्क करना भी काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा और मंगल ग्रह प्रत्वी की तरह एक प्लेनेट बन जाएगा जहां बड़े-बड़े समंदर और जंगल मौजूद होंगे पर जैसा कि मैंने कहा कि यह पूरा प्रोसेस काफी लंबा है जिसमें कुछ सो साल से लेकर हजारों सालों का समय लग सकता है पर अगर हम बात करें कि कुछ सो सालों मंगल ग्रेपर बनाए जाने वाली कोलोनियों की तो दोस्तों उनमें तो एस्टोनोट को स्पेस सूट पहन कर ही रहना होगा पर कही वैज्यानिकों का मानना है कि मंगल ग्रेपर कुछ सो सालों तक रहने के बाद हम वहाँ पर ही ऐसे घरों का निर्मान कर पाएंगे जो एक खतरनाक एनवार्मेंट से दूर बिना इस्पीस सूट की भी रह सकेगा बिल्कुल उसी तरह जिससे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एस्टोनोट के रहने के लिए एक आर्टिफिशल एनवार्मेंट बनाया जाता है जिसके कारण लगातार वैग्यानिक ऐसी टेक्न दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस सीफ होने वाली है जिन में करीब सो लोग एक साथ मंगल ग्रह की यात्रा कर सकेंगे एलोन मस्क का सपना है कि वैं 2025 तक इनसान को मंगल ग्रह पर पहुंचा दे और हम 2025 में मार्स पर पहली इनसानी बस्ती की शुरुआत करे जिसके लिए व तो एलोन मस्क की मंगल ग्रह पर भारी हो रहे हैं वैसे मैं आपसे जानना हुचाऊंगा कि क्या एलोन मस्क 2026 तक मंगल ग्रह पर मानव वस्ती बसाने का सपना पूरा होगा या भी भी मंगल ग्रह पर जाने में इंसानों को कुछ और सालों का समय लगेगा आप अपना जब कार की यात्राइं आप तक पहुंचीती रहें धन्यवाद